गलवान में 20 भारतीय सैनिकों की शहादत का बदला लोग अपने तरीके से ले रहे हैं। मामला भले ही से लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अब तनाव घट रहा हो, लेकिन लोगों के दिलों में वो दर्द अभी भी कायम है, जबकि 20 जवानों की शहादत वहां हुई थी। दोनों ओर से तनाव कम करने की तमाम कोशिशें जारी हैं। इस बीच भारत में चीनी सामानों के बहिष्कार का सिलसिला शुरू हो गया है। बाजार में धड़ल्ले से बॉयकॉट चाइना के मास्क बिक रहे हैं और लोग इन्हें लगाकर चीनी सामानों के बहिष्कार का संदेश भी दे रहे हैं। ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं वो राजधानी दिल्ली की है, जहां पर बॉयकॉट चाइना के मास्क लगाकर लोग चीन का बहिष्कार कर रहे हैं और ऐसी मांग कर रहे हैं। दुकानों और मॉल्स के अलावा सड़कों पर आने जाने वाले लोगों को भी ये मास्क बांटे जा रहे हैं।